नमस्कार, आप लोग कैसे हैं? हमें उम्मीद है कि आप लोग सही होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। जीवन में कुछ किताबें भी हैं जो हमें जीवन में आगे बढ़ने के लिए निरंतर प्रेरित करती रहती हैं। वैसे भी वैसे ही हम अपने जीवन में कुछ किताबों को ऐसे पढ़ते रहते हैं और उन किताबों से कुछ सीख लेते रहते हैं। जैसे मैंने जब पहली बार डार्क हार्स नामक किताब को पढ़ा, जो कि कवि नीलोत्पल मृणाल के द्वारा लिखी हुई किताबें थी, जिसमें एक गरीब बच्चे के सिविल सर्विस में सफ़र कर लेकर के चीज़ों को लिखा गया था। वो किताब सचमुच में बहुत ही एनर्जेटिक चीज़ है, बहुत एनर्जेटिक किताब है। उसमें कुछ ऐसी चीज़ें लिखी गई हैं, ऐसे बातों को लिखा गया है जो कि आज के परिवेश में जो बच्चे तैयारियाँ कर रहे हैं उनके वहाँ से बहुत कुछ मोटिवेशन देखने के लिए मिलता है। इसी क्रम में जब इस बार हाल फिलहाल में हम दिल्ली गए थे तो हमने दो किताबों को वहाँ से लेकर आया। एक किताब गांधी जी की जो आत्मकथा है जिसका नाम है सत्य के प्रयोग, अभी फ़िलहाल उस किताब को तो हमने अध्ययन नहीं कर पाया है, लेकिन एक उपन्यास के तौर पर एक जिसका कहा जाता है कि एक आत्मकथा है जो कि जिसका नाम है Twelth fail, ये एक किताब है, आप लोग देख लें, ये Twelth fail की किताब है जो कि मध्य प्रदेश में एक छात्र, एक लड़के जिसका नाम मनोज है, उन पर लिखी हुई किताबें हैं। वो वास्तव में किताबें इतना बेहतर तरीके से लिखी गई है, हालांकि आज तो हम उस पर बातें नहीं कुछ खास करेंगे, लेकिन उस किताबों के बारे में जब हम आपको बताएंगे कभी तो आपको सचमुच में लगेगा कि क्या वो सचमुच में इतना संघर्ष के बाद अपने मुकाम पर पहुँचे हैं। हम आपको वो दिखाएंगे, हम उसके एक एक पार्ट्स को दिखाएंगे किस तरीके से उन्हें मोटिवेशन मिलता है और वो अपने ज़िंदगी में कितने बड़े कठिनाइयों को, संघर्षों को झेलते हुए निरंतर वो चलते रहते हैं और अपने उनके ज़िंदगी का मात्र एक मुकाम है, वो है सिविल सर्विस में पहुंचना। लेकिन जिस तरीके से आप देखेंगे इतने ढेर सारे ज़िंदगी में मोड़ आने के बाद, ज़िंदगी में इतनी असफलताओं के बावजूद भी उन्होंने उसका पिंड नहीं छोड़ा। वो वो जिद उनको कहीं ना कहीं उनको पिता से मिल उनके पिता से मिलता है। उनके पिता के बार बार सस्पेंड होने के बावजूद भी उन्होंने अपने जीवन में और जीवन के चुनौतियों से उन्होंने अपना मुंह नहीं मोड़ा और उन चुनौतियों का सामना करते हुए वो निरंतर आगे चलते रहते हैं। और इस किताब को हमें लगता है कि आज के परिवेश में जो भी बच्चे पढ़ रहे हैं, जिनको लग रहा है कि संसाधनों का अभाव है, देखो ज़िंदगी में एक लक्ष्य बनाना है, नहीं थोड़ा ये भी कर लें, थोड़ा वो भी कर लें, थोड़ा ऐसे कर लें, थोड़ा वैसे कर लें, मतलब आप इसी में फंसे रह जाएंगे। यदि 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 आपके ज़िंदगी का एकमात्र ऐसा लक्ष्य होगा और उस पर बार बार आप प्रहार करेंगे, मैं कहता हूँ कि असफलता ही मिलेगा। लेकिन उस असफलता अगर मेहनत की असफलता है और मेहनत करने के बावजूद भी असफलता मिलता है, तो उस असफलता का भी राज कुछ और होगा, उसका रहस्य कुछ और होगा। लेकिन मेरा मानना है कि जैसे इस किताब को मैंने पढ़ करके मैंने ज़रूर मोटिवेट हुआ हूँ और ऐसा लगता है कि ज़िंदगी में मुकाम पे नहीं पहुँचे तो ज़िंदगी वहीं ख़त्म हो जाती है, ऐसा भी नहीं है। ज़िंदगी वहीं ख़त्म नहीं होती, बल्कि वहाँ से ज़िंदगी में कुछ ऐसे सीख लेकर के निरंतर आगे बढ़ी जा सकती है। लेकिन आप लोग हमारे साथ बने रहेंगे और हमारे चैनल को subscribe भी कर लें, क्योंकि हम इस जो पूरी श्रृंखला है, जो Twelth fail की बुक है, हम इसमें जो भी आपको बताएंगे, आपको दिखाएंगे कितने पात्र हैं और कैसे कैसे चीज़ों को किस किस रोमांटिक तरीके से, कितने मज़ेदार तरीके से इस पूरी किताब को लिखी गई है। और सच माने ये कहानी आने वाले युवा पीढ़ियों के लिए और आने वाले सभी उन विद्यार्थियों के लिए एक प्रेरणादायक स्रोत होगा। मैं मैं आप लोगों से आग्रह करता हूँ कि अगर आप लोगों के पास, अगर आप लोग पढ़ते हैं या आप लोगों के पढ़ने में थोड़ी भी इच्छा है और जिनको लगता है कि संसाधन का अभाव है, तो आप इस किताब को ज़रूर खरीदें और अपने पास रखें। इस किताब में आप देखेंगे किस तरीके से मनोज संघर्ष करते हैं अपने पढ़ाई के लिए, उन्होंने क्या नहीं किया, यहाँ तक कुत्ते भी टहलाए। आप सोचिए कि ज़िंदगी में क्या कोई ऐसा भी करता है। हम जब हम और आप इस कुत्ते टहलाने वाली बात में आते हैं तो हम लोग ये सोच लेते हैं कि आ, मतलब अरे यार इतना घिनौना काम कौन करेगा। लेकिन वही बात ना कि ज़िंदगी में संघर्ष है और संघर्ष में मुकाम अपने लक्ष्य को हासिल करना है, तो उसके लिए चाहे जो भी हमें करना पड़ेगा सब मंजूर है। तो मनोज ने वैसा ही कुछ किया है। तो आज तो मनोज आईपीएस पद पे चयनित हो गया, मैं तो उनको बधाई करूंगा। अगर वो मेरी वीडियो वहाँ तक पहुँचेगा तो बड़े अच्छा लगेगा मुझे। लेकिन मैं उनकी कहानियों को, उनकी जो बीती हुई रहस्य है, मैं एक एक करके सबको एक एक दिन जो है पार्ट्स वाइज पार्ट हम आपको बताएंगे कि सबसे पहले क्या हुआ, मनोज किस तरीके से, उनके अंदर क्या मोटिवेशन है, वो किस तरीके से तैयारी के क्षेत्र में आना चाहते थे, ये सारी चीज़ें हम आप लोगों से बात करेंगे। उससे हम उससे पहले निवेदन है कि आप लोग हमारे चैनल को subscribe करेंगे और शेयर भी करेंगे, लाइक भी करेंगे, क्योंकि हम एक एक वीडियो करके डेली बाय डेली हम क्या करेंगे, आपके बीच लाने का प्रयास करेंगे। Thank you सभी को, धन्यवाद।